किसान दोस्तों, अगर आपको सिम उन्नत की जड़ की खेती करनी है, जिसको मेंथा की जड़ बोलते हैं, मेंथा की अगर खेती करनी है जड़ की, तो आपको कैसी तैयारी करनी चाहिए भूमि की, इसकी आज वीडियो हमने बनाया है और हमने अपने खेत में लगा के रखा था और बहुत ही अच्छी तरीके से इसको ग्रोथ करवाया है। आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त मेंथा की खेती किया है हमने और कितनी ज़बरदस्त इसमें जड़ें आई हैं और बहुत ही बढ़िया तरीके से ग्रोथ भी लिया है। तो इसका पूरा राज हम आपको बताएंगे और इसकी जो स्प्रे शेड्यूल है और इसमें क्या-क्या पड़ता है, कैसे तैयार करते हैं मेंथा की जड़ को और किस मंथ में इसको लगाया जाता है, इसकी भी सटीक जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी किसान दोस्तों। सर्वप्रथम किसान दोस्तों, अगर बात करें भूमि की तैयारी की कि ये कैसे भूमि को तैयार किया जाता है इसमें मेंथा की जड़ लगाने के लिए, तो उसकी भी जानकारी आज हम बताएंगे किसान दोस्तों। सबसे पहले क्या करना है, तीन से चार बार कल्टीवेटर की सहायता से खेत को जुता देना है। उसके बाद दो बार रोटावेटर की सहायता से जुताई कर देना है। उसके बाद क्या करना है, आपको डीएपी और पोटास दो किलो बिस्वा के हिसाब से डीएपी और एक किलो बिस्वा के हिसाब से पोटास मिला के डाल देनी है खेत के अंदर। उसके बाद आपको जड़ लगानी है मेंथा की। अब मेंथा की जड़ कब लगाई जाती है किसान दोस्तों, जब इसका पौधा लगाओगे तो ये अगस्त का महीना होना चाहिए। अगस्त लास्ट तक इसकी जड़ अगर लग जाएगी तो आपको अच्छी उन्नत देगी किसान दोस्तों। अब लास्ट में अगस्त में आपने जड़ लगा दिया, अब लगाने के बाद ये कम से कम पंद्रह से बीस दिन बाद किसान दोस्तों जब इसकी प्रथम निराई गुड़ाई करोगे तो निराई गुड़ाई करने के बाद जब आपका निराई गुड़ाई करने के साथ साथ जब आपकी मिट्टी ऊपर की भुरभुरी हो जाए तब उसमें आपको क्या करना है, बोरेक्स और पोटास की मात्रा फिर से डाल देनी चाहिए। इस कंडीशन में आपको क्या करना है, एक फंगिसाइड भी लगानी होगी, क्योंकि इस कंडीशन में जब ज़्यादा मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है, पानी भी गिरता रहता है, धान की फसल भी रहती है, अगल-बगल कीट ज़्यादा रहते हैं, तो आपकी मेंथा को ज़्यादा प्रभावित करते हैं। ऐसी कंडीशन में आपको एक कीटनाशक का भी प्रयोग करना चाहिए अपनी मेंथा के अंदर। जब आपका प्रथम निराई हो जाए उसके बाद दूसरी निराई की तरफ, तरफ आप पहुँचें तो आपको इन चीज़ों का ध्यान देना है कि आप अपने खेत में कोई भी ऐसा प्रोडक्ट न डालें जिससे आपका जो मेंथा का पौधा है एक से दो दिन तक या दस दिन तक ये डाउन मारे। डाउन मारे मतलब ग्रोथ लेना बंद ना करे मेंथा। ऐसा कोई भी प्रोडक्ट कीटनाशक हो या कोई भी खरनाशक हो, इन चीज़ों को नहीं प्रयोग करना है। आपको हाथ से ही खर निकालना है किसान दोस्तों, क्योंकि तभी ये आपको अच्छा लाभ देगा। अब उसके बाद जब हमारी दूसरी निराई गुड़ाई हो जाती है तब उस कंडीशन में आपको क्या करना है, यूरिया के साथ पोटास की मात्रा बढ़ाना है। पोटास आपको तीन बार में डालनी है किसान दोस्तों, पोटास का ही इसमें पूरा कमाल है किसान दोस्तों। अब उसके बाद हम बात करेंगे इसकी एम पैंतालीस शेड्यूल के लिए। अब इसका स्प्रे शेड्यूल क्या है, एम पैंतालीस अगर हम डालेंगे तो हम किस स्टेप पे डालेंगे, जब हमारा पौधा पूर्ण रूप से भर जाए, जब हमारी अगल बगल की जो मिट्टी है वो भरी भर जाए, अगल बगल पौधा जब बड़ा हो जाएगा तो जब हमारा स्प्रे डालेंगे तो उसमें मिट्टी पे नहीं स्प्रे जाएगा और सीधा पत्तियों पे स्प्रे जाएगा। ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, एक कॉन्टेक्ट फंगीसाइड का सहारा लेना है और साथ में एम पैंतालीस का। इसकी आप स्प्रे कर दोगे तो आपको पौधे का नंबर वन क्वालिटी का विकास चालू हो जाएगा। अब हम बात करें नवंबर और दिसंबर जनवरी के बीच में। किसान दोस्तों, मेंथा की जड़ बैठने का सबसे सही समय होता है नवंबर, दिसंबर और जनवरी। इन तीनों मंथ के अंदर जड़ बैठती है। ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, खेत के अंदर हल्की नमी बना के रखना है, जिससे आपकी जड़ बैठने में आसान रहे, ग्रो करने में आसान रहे, तभी तो आपको अच्छा लाभ मिलेगा किसान दोस्तों। अगर इतनी बातों का अगर आप ध्यान दोगे तो आपका नंबर वन क्वालिटी का पौधा चलेगा और नंबर वन क्वालिटी की जड़ का उत्पादन मिलेगा किसान दोस्तों। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई है तो हमारे वीडियो को शेयर करना बिल्कुल न भूलें और चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें किसान भाइयों।